नमस्कार दोस्तों, अभी मार्केट 2000 पॉइंट मतलब कि 8 परसेंट के आसपास nifty गिर चुका है। ये वीडियो जो है बेसिकली आपको इन्फॉर्मेटिव और नॉलेज के पर्सपेक्टिव से है। आप जान पाएंगे कि कैसे करके मार्केट में कहां से अपसाइड स्विंग आएगा या डाउन साइड और जा सकता है, इसकी संभावना कहां हाईएस्ट है। इस तरह की एनालिटिकल बातें मैं इस वीडियो में करूंगा। यहाँ पे लेवल्स वगैरह मैं कुछ नहीं बताऊंगा। बेसिकली मेरा मोटिव इस वीडियो के अंदर में है कि आप रिटेल एक पर्सन है, इन्वेस्टर है, इवन आप एक ट्रेडर भी क्यों ना हो, तब भी आप एक अनुमान लगा पाए कि मार्केट में कितने डीफॉल आ सकते हैं या आया हुआ है या भविष्य में कितने आ सकते हैं और कौन से वाले ऑर्डिनरी हैं और कौन से वाले ऑर्डिनरी करेक्शंस नहीं है। चाहे आप इस वीडियो को इस ईयर देखें या नेक्स्ट ईयर देखें, क्योंकि ये एक लर्निंग पर्सपेक्टिव से है, लेवल बेसिस का नहीं है, तो आपकी नॉलेज को एनहांस करेगा। आप लास्ट तक देखिएगा, मैं कुछ बीच में एनालिटिकल बातें करूंगा जिससे आपको sense of investing and trading develop होगा। आगे बढ़ने से पहले मैं हूं आपका दोस्त Neetesh Pathak. I am a full time trader from last seven years. I have been SEBI registered RA for five years in past and I am having the market experience of more than twelve years. तो काफी कुछ जो चीजें हैं जो मुझे दस बारह साल का एक्सपीरियंस मार्केट में हो चुका है, ट्रेडिंग हो या इन्वेस्टिंग हो, पर्सनली मैं दोनों चीजें ही करता हूं। तो मुझे कुछ बातें समझ में आती हैं जिसमें से ये भी समझ में आता है कि जो एक रिटेल का टेम्परामेंट है वो खराब हो जाता है, यूफोरिया के चक्कर में जो एनालिटिकल ब्रेन पावर की कैपेसिटी है वो खराब हो जाती है। तो ऐसे केस में मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि मैं आपके सामने कुछ ऐसी स्टडी लेके आऊं जिससे आप थोड़ा डरना कम करें और एनालिटिकल होकर के माइंड को चलाना स्टार्ट कर दें। इस वीडियो को अंत तक देखिएगा क्योंकि कुछ एक एक्सपीरियंस रिलेटेड मैं बातें करूंगा, उनको आप जितना गहराई से समझ पाएंगे उतना आपकी लर्निंग के पर्सपेक्टिव से बेटर रहेगा। तो देखिए, अभी थोड़ा सा हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, मार्केट बेसिकली क्या है, कभी भी एक डायरेक्शन में नहीं चलता है। लोग हमेशा कहीं ना कहीं बाइंग या सेलिंग किसी भी टाइम पे बोलते रहेंगे, बट हम कैसे थोड़ा सा अनुमान लगाएं कि जब कभी मार्केट में करेक्शन आते हैं, जैसे कि अभी आठ परसेंट मार्केट थोड़ा सा नीचे है, तो पांच, आठ, दस परसेंट या बीस परसेंट कहां तक जा सकता है, कहां से हम मान के चलें कि बुल रन जो है वो मार्केट का एंड हो जाएगा। तो देखिए हम लोग क्या कर सकते हैं मार्केट में, एक आपने प्राइस टू अर्निंग रेशियो सुना होगा, पी रेशियो जिसको nifty का सिंपली बोलते हैं, तो आप एक थोड़ा सा अनुमान लगा सकते हैं कि कब मार्केट ऑलरेडी एक हाईली वैल्यूएशन पे स्ट्रेस्ड है या फिर काफी नीचे है या बीच में है। तो बहुत सारी वेबसाइट्स होती हैं, आप जाकर के मार्केट का nifty पी आप सर्च करोगे तो आपको मिल जाएंगी, जहां जाकर के आप पांच साल, दस साल, बीस साल ये सब जाके चेक कर सकते हैं कि भाई कौन कौन सी वैल्यूज मेरी पीई की गई थी। लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन आपको बता देता हूं कि जो मार्केट का आपका कोविड में फॉल हुआ था वहां एक्सेप्शनल आपको पीई दिखेगा, बिकॉज उस समय पे मार्केट एकदम तरीके से बंद हो गया था, मतलब आप सभी लोगों को पता होगा अर्निंग्स उस समय में थी नहीं, लेकिन प्राइस तो कुछ थे, इस वजह से वो एक्सेप्शनल है। उस टाइम का एक पीई छोड़ देना है, रिमेनिंग टाइम के वैलिडेटेड रहेंगे। तो वहां जाकर के इस तरह का आपको चार्ट, जैसे मैं अभी स्क्रीन पे दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, ये आपको दिख जाएगा। ये जाकर के आप थोड़ा कंपेयर कर सकते हैं। मान लीजिए आपका 2023 में 23.5 का पीई था इस साइट के हिसाब से, या फिर मान लीजिए अभी 20 सितंबर का भी आपका 24 का हो रखा था और अभी स्लाइटली आपका नीचे आ गया है पीई। तो मैं दिखाना क्या चाहता हूं बेसिकली, जब आपका जो पास्ट में हिस्टोरिकल पीई था वहां से आप एक अनुमान ले सकते हैं कि भाई बड़ा बड़ा पीई जब बनता है, जैसे मान लीजिए 2007-8 के आसपास में 27 का पीई था जो फिलहाल तो नहीं है, ऐसे ही 2010 में भी आपका 25 था। तो देखिए हायर साइड तो वैल्यूएशन है, लेकिन ऐसा ओवर स्ट्रेस नहीं है कि आप उसको इस तरीके से बोलें कि मार्केट में सीधे सीधे क्राइसिस होगा। अब होगा नहीं होगा वो एक जो परसेंटेज है हम उसको थोड़ा सा डिफाइन करेंगे, तो वहां से हमको ये पता पड़ेगा कि जो मार्केट में अभी एट का डाउन साइड आया वो बेसिकली लॉजिकल है या इलॉजिकल है। अब ये बात समझने के लिए हमें एक काम करना पड़ेगा, हमें जाना पड़ेगा पास्ट में, जहाँ से क्या होगा कि मार्केट का जो बेसिकली एक नेचर है कि कितना परसेंटेज का जो एक ऑन एन एवरेज मार्केट में अपसाइड या डाउन साइड रहता है वो बहुत ही ज्यादा नॉर्मल कंसीडर किया जाता है, जहाँ से जाकर के आप एक अनुमान लगा पाएँगे कि भाई किस तरह का अभी हुआ है और कैसे होने की संभावना फर्दर है। जैसे एग्जाम्पल देख सकते हैं, मान लीजिए आपका ये इलेक्शन के आसपास का टाइम था, तब जाकर के क्या हुआ था मार्केट में आपका एक ये साढ़े आठ नौ परसेंट का स्विंग लगा हुआ था, और जो फिलहाल मार्केट में एक स्विंग लगा हुआ है, आई मीन टू से जो एक अच्छी खासी सेलिंग आ रखी है 2000 आसपास के पॉइंट की, वो आपका स्विंग आज की डेट तक क्या लगा है 8% का। तो सिर्फ इतना देखने से ये वैलिडेट हो गया कि भाई ये तो जस्ट अभी भी हुआ ही था दो चार महीने पहले, तो आगे हम इससे पीछे जाके देखते हैं कि और क्या चीजें हुई हैं। अब वैसे ही ये देख लीजिए आपका यहाँ पर एक आपका न्यूज फैक्टर रहा तो आपका चार परसेंट मार्केट डाउन हो गया था। तो अभी प्रॉब्लम थोड़ी सी क्या हुई है कि जब चार पांच परसेंट डाउन हुआ तो मार्केट ऊपर आ जाता था, बस वही चीज फिलहाल नहीं हुई है, वो एट परसेंट पे एक्सटेंड हो गया है और वही थोड़ा सा लोगों के अंदर में यूफोरिया आना स्टार्ट हो गया। अब हम देखेंगे कि जो आपके ये वाले लेवल थे बेसिकली, जैसे यहाँ से मान लीजिए आपका ये चार परसेंट का डाउन था और यहाँ ये कंसोलिडेशन चला था काफी अच्छा खासा, और यहाँ से भी आप जाकर के देखेंगे कि आपका मार्केट में फोर परसेंट का डाउन साइड एक देखने को मिला था। तो चार परसेंट के तो बहुत ज्यादा ऑर्डिनरी हैं, आपको कभी भी छोटे मोटे कंसोलिडेशन दिख जाते हैं। ये आपकी कौन सी बात थी 2024 की। थोड़ा सा आप पीछे और जाके देखेंगे तो फिर आपको दिखाई देगा कि ये फोर परसेंट का ये है, और इससे पीछे में जब जाके देखेंगे तो आपको थोड़ा इंसाइट बढ़ती हुई नजर आएगी। अब वो जो इंसाइट है, जैसे मान लीजिए अगर आप हम लोग यहाँ से देखेंगे तो आपको पता पड़ेगा कि ये भी बुल रन ही था, बिकॉज कोविड के बाद का अभी लास्ट ईयर का ही बात है। अब ये कितना गिरा था यहाँ पे सेवन परसेंट के आसपास में। इससे थोड़ा सा और पीछे जाएँगे तो वहां पे आपकी पिक्चर टोटल ही क्लियर हो जाएगी कि मार्केट में अगर आठ दस परसेंट का फॉल है तो कोई दिक्कत नहीं है अभी तक, क्योंकि आप देख सकते हैं ये भी बुल रन ही था आपका और मार्केट यहाँ पे दस परसेंट से ज्यादा टूटा था, और यहाँ पर भी एक बुल रन ही था कोविड के बाद का, और यहाँ भी देख सकते हैं मार्केट आपका कितना परसेंट टूटा हुआ है, दिस इज एटीन परसेंट। अगर आपको याद हो जो मैं टेलीग्राम पे कॉन्फ्रेंस करता हूँ आपकी knowledge and awareness and Q and A के लिए, टेलीग्राम का लिंक आपको बेसिकली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो उसके अंदर में मैंने आपको एक बात बताई हुई थी कि जो एक हिस्टोरिकल पीछे देखा गया है इवन यूएस में मिला के और इंडियन हिस्ट्री में भी, ये जो मैं आपको बात बोल रहा हूँ थोड़ा आपको याद रखनी है कि जब तक मार्केट बीस से बाईस परसेंट का करेक्शन दे करके होल्ड करना ना स्टार्ट कर दे नीचे साइड में, कहां से जो भी मार्केट ने पीक बनाया हुआ है, तब तक क्या होगा, उसको सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट बुकिंग हम मानेंगे। एक बुल रन जो चल रहा है उस बुल एरा का एंड नहीं मानेंगे। कब तक? जब तक इक्कीस परसेंट के आसपास मार्केट नीचे में टूट के नीचे स्टे ना करने लग जाए टॉप से। आप जाकर के यूएस का मार्केट स्टडी कर सकते हैं, इंडियन मार्केट स्टडी करते हैं, जब जब बुल रन आए थे तो यही टेंडेंसी पाई गई थी, उसके आधार पर ही मैं आपको ये वाला कमेंट कर रहा हूं। यहाँ पर समझने वाली बात एक ये है कि जो कोविड जनरेशन के ट्रेडर्स एंड इन्वेस्टर्स हैं वो ज्यादा पैनिक होंगे, क्योंकि उन्होंने अभी इस तरह के फॉल्स स्टीप फॉल थोड़े बहुत कम देखे हैं। जो काफी पुराने होंगे वो बहुत अच्छे से समझते होंगे बीस तीस परसेंट आपका मार्केट में उतना कोई उतार चढ़ाव कोई बड़ी बात नहीं होती है, कभी भी किसी भी बहाने से हो जाता है। अब आगे सवाल बनता है कि हम अपना अब आगे क्या स्टेप लें या थोड़ा सा कैसा माइंडसेट रखें, या भविष्य में भी जब कभी इस तरह की सिचुएशन आए तो हम कैसे रिएक्ट करें, ये एक बहुत बड़ा सवाल बनता है। तो देखिए इसके आंसर में मैं आपको एक ही बात बोलूंगा कि आपको करना क्या है, जो मैंने एक फिलोसॉफी डेवलप कराने की जस्ट अभी कोशिश की है, आप कितने भी बहुत नए क्यों ना हो मार्केट में, फिर भी एक आसान से आसान तरीका बताने की मैंने कोशिश की है। तो सबसे पहला स्टेप क्या है, आप होमवर्क करेंगे पीछे के जाकर के, जो चार साल हैं ये तो जस्ट अभी स्क्रीन पे मैंने आपको दिखाए, इस इसके पीछे में ही आप जाकर के देखेंगे कि दस साल पहले क्या हुआ, पंद्रह साल पहले क्या हुआ, जब जब बुल रन आए तो वो बीच में जो कंसोलिडेशन आया था या फिर डाउन साइड आया था उसकी परसेंटेज कितनी थी वो आप निकाल करके देखेंगे। तो इससे क्या होगा, एक डेटा सेट आपको तैयार हो जाएगा। अब वो जो करेक्शन कितने होते हैं वो आपको पता पड़ जाएंगे। फिर बात आएगी आगे की कि भाई अब आगे क्या करें। तो जब जब मार्केट में ऐसी अपॉर्चुनिटी आएंगी, क्योंकि stockmarket में हमेशा मेन चीज क्या है कि अगर हम ट्रेडिंग करते हैं तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लमेटिक गेम रहता है और इन्वेस्टिंग करते हैं तो वहां भी प्रॉबिलिटी है कि भाई ज्यादा पैसा कब बने। तो ज्यादा सिर्फ और सिर्फ तभी बनता है जब मार्केट में थोड़े स्टीप फॉल होते हैं, जैसे कि अभी आपको दिखाई दे रहा है। This is the right time to invest fresh और थोड़ा सा एक्यूमुलेशन किया जाए। पर्सनली मैंने किया हुआ है, मैं आप लोगों को बताते रहता हूँ। और अगर आप मुझसे पूछेंगे भाई ऐसे गिरते मार्केट में हो सकता है अभी तो ये आठ परसेंट है, बीस परसेंट हुआ तो क्या, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो मेरी फिलोसफी है वो ये है कि पर एनम बेसिस पे मैं कुछ ना कुछ फंड उसमें इंक्रीज करते रहता हूँ। And my buying philosophy is what, buying today and sell never. अब आपको ये सेल नेवर सुन के अजीब सा लगेगा तो मैं आपको बता देता हूँ, इन्वेस्टिंग मेरे लिए क्या है, वेल्थ क्रिएशन। ट्रेडिंग मैं एक्टिवली करते रहता हूँ, वो मेरा डेली का काम है, बट जो इन्वेस्टिंग है वो डेली का काम नहीं है। बेसिकली क्या है, चीपर प्राइस पे मुझे अच्छे stocks लेने हैं और आगे कभी नहीं बेचने हैं। अब ये कभी नहीं बेचने हैं का मतलब क्या है, this is for wealth creation. मतलब क्या कि जो भविष्य के पंद्रह साल बाद, बीस साल बाद, दस साल बाद, तीस साल बाद जो ऑब्जेक्टिव है, चाहे बच्चे की पढ़ाई हो या अपने ओल्ड एज के लिए हो या समथिंग लाइक दैट, तो उसके फिलोसॉफी के अंदर में मैंने ये stocks खरीदे हुए हैं। अब जब बीच में मान लीजिए कई बार क्या होता है, जब मैं इनिशियल लेवल पे इन्वेस्टर था तो कोई स्टॉक अगर फिफ्टी परसेंट चढ़ जाए या हंड्रेड परसेंट हो जाए तो मेरे अंदर काफी ग्रीड आती है। और वो सेम पैटर्न मैंने काफी लोगों में देखा हुआ है कि वो लोग क्या करते हैं, अपना एक स्टॉक बेचने की कोशिश करते हैं या फिर फिफ्टी परसेंट और सेवेंटी परसेंट। तो पर्सनली वो मैं पसंद नहीं करता हूँ, लोग करते हैं बट मुझे समझ से बाहर है, क्योंकि अगर मैं उसको हंड्रेड परसेंट पे बेचूंगा तो कभी थाउजेंड परसेंट की रैली तो देख ही नहीं पाऊंगा। अभी मैंने पीछे में दो तीन साल में ही कई सारे stocks लिए हुए हैं जिनके अंदर में दो सौ दो सौ परसेंट के भी रिटर्न आए, हंड्रेड परसेंट के कई सारे stocks में आ गए। अगर मैं वो फिफ्टी परसेंट और थर्टी परसेंट का छोटा माइंडसेट रख के अगर बात करता तो दो सौ परसेंट का रिटर्न तो कभी नहीं देख पाता। ये मैं बात आपको केवल दो तीन साल की बता रहा हूँ। एंड सेम फिलोसॉफी अगर मैं कंटिन्यू करूंगा अगले पांच दस साल तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ stocks तो होंगे जो पांच सौ परसेंट हजार परसेंट जैसे रिटर्न भी ऐसे से देंगे। तो यहाँ पे फंडा बहुत सिंपल निकला कि आपने बाय करना है जब मार्केट नीचे आता है, बट यहाँ पे एक और बहुत बड़ा सवाल उठता है कि भाई कितना बाय करना है। ये देखिए थोड़ा सा ना आर्ट आपको डेवलप करनी पड़ेगी, थोड़ा शांत मन से बैठना पड़ेगा, आपको कोई आके नहीं समझाएगा भाई इतना बाय करो इतना सेल करो। यहाँ पे आपको ह्यूमन इंटेलिजेंस लगानी पड़ेगी। थोड़ा सा जो मैंने आपको बताया मार्केट पीछे कैसे इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं, कितना गिरेगा करेगा, तो उसका प्रोविजन आपको बनाना है। प्लस जो पर एनम बेसिस पे आप लगाना चाहते हैं, पर मंथली आपका कोई सेविंग होता है तो वहां से थोड़ा सा क्रक्स निकालिए। थोड़ा सा क्या है, मान लीजिए लमसम आप अपना सेव करके रखिए और जब कभी मार्केट में ज्यादा फॉल आए तो थोड़ा ज्यादा लगाइए। ये जो फिलोसफी है वो आपको ड्राफ्ट करनी पड़ेगी। इसके अराउंड में ही वेल्थ क्रिएशन का मैंने जो ग्रुप क्रिएट किया हुआ था, अगर आप चाहें तो उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, जहां पे मैं इस तरह की डिस्कशन करता हूँ। stocks वही कॉमन होते हैं बट जो फिलोसफी होती है वो कॉमन नहीं होती, वो अनकॉमन होती है। सुनने में आपको आसान लगेगी बट जब आप प्रैक्टिकली करने बैठते हैं तो जो इमेच्योर माइंडसेट के लोग होते हैं वो इसको फॉलो नहीं कर पाते।
और यूफोरिया में ही जीते हैं, यूफोरिया में ही मरते हैं। अब जैसे कि बारह साल से मैं मार्केट में देख रहा हूँ, उतार चढ़ाव काफी सारे, मैंने क्राइसिस भी देख लिया, ऊपर आते मार्केट भी देख लिया, तो कई सारी चीजें मेरे सामने मिस हुई, कुछ चीजें पकड़ी हुई, कुछ अच्छी की, कुछ बेकार की। तो उसके अंदर में क्या है, एक प्रैक्टिकल लेवल का एक फिलोसफी डेवलप हो गया। और इस वीडियो को मैं इस टाइम पर इसलिए लेके आ रहा हूँ क्योंकि इसी समय पर ही वो ट्रिगर होता है जहां पर आपका माइंड अगर अनस्टेबल हो जाए और गलत डिसीजन मेकिंग करे तो आपका पोर्टफोलियो अच्छा ग्रो नहीं करता है, आपको अननेसेसरली काफी टाइम कंसोलिडेशन के चक्कर में पड़ना पड़ता है। और जो कई बार लोग हैं आपके stocks सेल भी कर देते हैं गलत टाइम पर। गलत स्टॉक है डेफिनेटली सेल करना चाहिए, अगर आपने सोच समझ के stocks लिया है और इन्वेस्टिंग के लिए लिया है तो फिर कभी भी सेल नहीं करना चाहिए। और ये कभी नहीं का डेफिनेशन थोड़ा अलग होता है। अभी कभी मान लीजिए कोई स्टॉक के अंदर में आपका फंडामेंटली बैंक्रप्सी होगी करेगी तो definitely we will book losses, but nutshell I am trying to say कि ग्रीड के बेसिस पे छोटा छोटा प्रॉफिट बुक नहीं करना है। ये मुझे बहुत बुरा लगता है, बहुत सारे लोग यही गलतियां करते हैं। पास्ट में कभी मैंने भी की है, बट मैं नहीं चाहता कि जो मेरे रेगुलर व्यूअर्स हैं वो गलती करें। देखिए, मैंने अपना प्रयास डाला है कि आप इन्फॉर्मेटिव हों, थोड़ा सा आपको नॉलेज समझ में आए तो आपका उत्तरदायित्व बनता है कि क्योंकि मैं फाइनेंशियल लिटरेसी को स्प्रेड करने के लिए पर्टिकुलर वीडियो बनाया है तो एज पर योर रिस्पॉन्सिबिलिटी आप भी अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें जिससे उनकी नॉलेज एनहेंसमेंट हो। और इसी तरीके से बेसिकली क्या है, एक फाइनेंशियल लिटरेसी फैलती है तो एक हेल्दी कम्युनिटी डेवलप होती है जहां पर बायर एंड सेलर दोनों एफिशिएंट होते हैं और एक हेल्दी मार्केट बनेगा जहां पर अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटी होंगी और मार्केट के जो उतार चढ़ाव वो काफी ज्यादा कम हो जाएंगे और उस समय पे वॉलेटिलिटी मार्केट में घट जाएगी और अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटी सभी लोगों के हाथ में लगेंगे और वो जो भविष्य होगा वो एक्चुअली वेल्थ क्रिएशन का रियल मायने रखेगा। तो मेरा विजन वहां तक है कि इस तरह का मार्केट हम अपने जीते जी लाइफ में देखें और मेरा मानना है शायद पंद्रह साल के अंदर में इस तरह का मार्केट बन जाए या बीस साल के अंदर में बन जाए। ये तभी होगा जब हम सब लोग थोड़े से एडुकेट होंगे, थोड़ी सी फाइनेंशियल लिटरेसी को फैलाएंगे, कुछ थोड़ा पढ़ेंगे भी, लोगों को समझाएंगे भी और अननेसेसरी टाइम पे थोड़ी सी इस तरह की गलतियां नहीं करेंगे जो इमेच्योरिटी में लोग करते हैं। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। और क्योंकि दिवाली आ रही है तो अपने घर में खुशियां बांटें, इधर उधर भी थोड़ी सी बांटें, अपना ख्याल रखें और अपने परिवार का भी ख्याल। नमस्कार।